अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करते हैं सर्जरी का। तो इस चैप्टर का नाम है pre operative evaluation and managements. The following primary goals of pre-operative evaluations and preparations have been uh, identified to two to three. Documentations of the conditions for which surgery is needed, assessment of patient overall health status, and uncovering of hidden conditions that could cause problem both during and after surgery, pre-operative risk determination. ठीक है, ये सारे इसके अंदर ये उसने गोल्स वगैरह बताए हुए हैं कि क्या क्या गोल्स इसके अंदर आते हैं, अचीवमेंट्स आती हैं। ठीक है, तो अब कंपोनेंट्स की बात करते हैं तो इसके अंदर आ जाएगा taking details history, clinical examination. इसके इसके अंदर हम डिटेल के साथ हिस्ट्री टेकिंग लेंगे। ठीक है, routine and target oriented investigation, और इसके अंदर हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे and if any abnormalities is found it should be treated to this optimal level. इसके अंदर क्या है, अबनॉर्मेलिटीज़ आएंगी कुछ, एनी कोई कोई अबनॉर्मेलिटीज़ आएंगी उसको हम ट्रीट करेंगे ऑप्टिमम लेवल पर। ठीक है, आगे बात करते हैं pre operative history. The history is the most important components of the pre operative evaluation. वो कह रहा है कि जो, जो हिस्ट्री है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है किसका, pre-operative evaluation का। The history should include a past and current medical history, surgical history and family history and society history. वो कह रहे हैं इसके अंदर तीन चार किस्म की हिस्ट्री होंगी, एक मेडिकल हिस्ट्री होगी, एक सर्जिकल हिस्ट्री होगी, एक फैमिली हिस्ट्री होगी, एक सोसाइटी हिस्ट्री होगी। तो जब एक आप डॉक्टर के पास जाओगे तो मेडिकल हिस्ट्री कैसे देनी है आपने, तो डॉक्टर कैसे मेडिकल हिस्ट्री देगा आपको, फिर सर्जिकल हिस्ट्री कैसे देगा, फिर फैमिली हिस्ट्री, फैमिली कैसे हिस्ट्री देगी उसको, history taking and society history कैसे लेनी है। Use of tobacco, alcohol and illegal drugs. The key topic in the history includes, उसके अंदर कौन कौन सी आ जाएगी, कार्डियोवैस्कुलर की हिस्ट्री आ जाएगी, उसके अंदर आ जाएगा मायोकार्डियल इन्फेक्शंस, हार्ट अटैक वगैरह आ जाएगा मोर देन सिक्स वीक्स के लिए, एंड हाइपरटेंशन आ जाएगा, इसके अंदर ब्लड प्रेशर इंक्रीज वगैरह हो जाएगा, एंड इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ आ जाएगी। इस्कीमिया का मतलब ये है कि अगर ब्लड फ्लो और ऑक्सीजन डिक्रीज़ हो जाएगी तो उसे कहेंगे इस्कीमिक हार्ट डिजीज़। अरिथमियाज वगैरह आ जाएगा, जिसके अंदर क्या होगा, दिल का गैर मूजब धड़कना स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अबनॉर्मेलिटीज ऑफ हार्ट रिदम जैसे कहेंगे। तो आगे रिस्पिरेटरी की बात करते हैं तो इसके अंदर आ जाएगा C O P D, chronic obstructive pulmonary disease आ जाएगी, एंड अस्थमा वगैरह होने के चांसेस होंगे। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, इसके अंदर हेपेटाइटिस आ जाएगा और पेप्टिक अल्सर आ जाएगा, and gastroesophageal reflux, chronic liver disease आ जाएगी, एंड ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस आ जाएगा।
तो न्यूरोलॉजिक की बात करते हैं तो इसके अंदर आ जाएगा C V A and epilepsy मिर्गी वगैरह हो जाएगी इसके अंदर एंड साइकेट्रिक्स इलनेस हो जाएगा। तो रीनल की बात करते हैं, इसके अंदर आ जाएगा रीनल डिसफंक्शन आ जाएगा, रीनल का डिसफंक्शन हो जाएगा, ठीक है ना, वो काम करना छोड़ देगा। एंड यूटीआई हो जाएगा, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन वगैरह हो जाएगा। तो आगे एंडोक्राइन की बात करते हैं तो इसके अंदर डायबिटीज़ आ जाएगी एंड थायरोटॉक्सिकोसिस। थायरोटॉक्सिकोसिस क्या होता है, इसके अंदर थायराइड हार्मोन की एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी तो उसको कहेंगे थायरोटॉक्सिकोसिस। एंड आगे बात करेंगे फियोक्रोमोसाइटोमा। फियोक्रोमोसाइटोमा इसके अंदर क्या होगा, ये एक रेयर किस्म का ट्यूमर है जो कि एड्रिनल ग्लैंड में होता है। Rare tumour of adrenal gland, adrenal gland में रेयर किस्म का ट्यूमर होगा, इसे कहेंगे pheochromocytoma, pheo pheochromocytoma. Previous surgery, anaesthesia, malignancy medications, smoking, alcohol, alcoholism and bleeding disorders and drug allergy, ठीक है। तो आगे बात करते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन की। तो फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर आ जाएगा the physical examination should build on the information gathered during the history at the at the minimum focus pre anaesthesia. Anaesthesia से पहले जो कंडीशन होगी इसके कहेंगे pre anaesthesia. Physical examination include and assessments of the airway, lungs and heart with documentations of the vital signs. तो ये फिजिकल एग्जामिनेशन है। आगे एयरवे एग्जामिनेशन, तो airway examination is done to identify the predictors of the difficult mask ventilation and difficult intubations. इसके अंदर ये कह रहा है कि एयर एग्जामिनेशन के अंदर क्या होगा कि प्रिडिक्टर्स डिफिकल्ट मास्क वेंटिलेशन हम लगाएंगे, और दूसरा ये होगा इंट्यूबेशन। इंट्यूबेशन एक स्टंट होता है, ट्यूब होती है जो कि हम ट्रैकिया को अगर बंद हो जाए, अगर सांस हमारा सही नहीं आ रहा, प्रॉब्लम है, फिर हम ओरल के ज़रिए देंगे ट्रैकिया में ताकि हमें सांस में लेने में आसानी हो, ठीक है ना। तो इसके अंदर ग्रेड वन आ जाएगा। तो ग्रेड वन के अंदर क्या होगा, soft palate, fasciculus and uvula and pears visible नजर आएंगे हमें। और ग्रेड टू के अंदर बात करते हैं, इसके अंदर सॉफ्ट पैलेट और सम पार्ट ऑफ अल्वा नज़र आएंगे, सीन होंगे, नज़र आएंगे। तो ग्रेड थ्री के अंदर खाली सॉफ्ट पैलेट सीन होगा और ग्रेड फोर के अंदर ओनली हार्ड पैलेट सीन होगा। Highest the grade, the higher the risk in the obtaining and screening airways. Other, uh, other pace, uh, other parameters of difficult intubation includes long upper incisors, incisors, a prominent overbite, and the patient cannot be protrude the, uh, mandibular incisors anterior to maxillary incisors.
Anterior inter incisor distance is less than three centimetre. वो कह रहा है कि जो इंटर इंसीजर होता है इसका डिस्टेंस वो कम अज़ कम थ्री सेंटीमीटर होता है। When mouth is fully open, इसके अंदर हम माउथ को फुली ओपन करते हैं, पूरा मुकम्मल तौर पे ओपन करते हैं। Uvula is not visible when tongue is protrude when patient is sitting sitting position. इसके अंदर क्या है कि जो हमारा अलवा होता है, अगर हम मुंह खोलेंगे जो दरमियान में एक चीज़ लटकती है उसे कहेंगे अलवा। अलवा इसके अंदर कह रहा है अलवा इज़ नॉट विजिबल, वो नज़र नहीं आएगा। When tongue is protrude, tongue को प्रोट्रूड करेंगे। And when patient is sitting position, जब बंदा सिटिंग बैठा होता है, ठीक है। आगे का बात करते हैं shape of palate is highly arched और वेरी नैरो। वो कह रहा है कि जो पैलेट की जो शेप होगी वो हाईली आर्किड होगी और वेरी नैरो होगी, ठीक है, पतली सी होगी। तो mandibular space is non complicated. Thyromental distance is less than three finger breadths. वो कह रहा है कि थायरोमेंटल डिस्टेंस कितना हो, कम अज़ कम थ्री फिंगर ब्रेथ्स होगा। नेक इज़ शॉर्ट और थिक, नेक जो होगी शॉर्ट होगी और थिक होगी। इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं तो इसके अंदर it is generally accepted that the clinical history and physical examination represent the best method of the screening for the presence of the disease. इसके अंदर ये बताया फुल ब्लड काउंट या कंप्लीट ब्लड काउंट इसे कहने, फुल ब्लड काउंट या complete blood count CBC for all major operations and those with anemias or ongoing blood loss, any chronic disease or malignancy, a sickle cell trait in patient with uh, Afro-Caribbean origins, electrolytes and creatinine, electrolytes and creatinine for all major surgeries, for all major surgeries, patient over age uh, of 60 with the cardiovascular, renal और endocrine disease. वो इसके अंदर कह रहा है कि अगर पेशेंट की एज 60 से ऊपर हो जाती है, ठीक है, तो उसको कार्डियोवैस्कुलर और रीनल और एंडोक्राइन डिजीज़ होने के चांसेस होंगे, ठीक है। तो patient on diuretics and digoxins and anti hypertensive therapy, इसका डायूरेटिक्स होगा और डाइऑक्सिन ड्रग लेगा और एंटी हाइपरटेंसिव थेरेपी होने के चांसेस होंगे। तो इकोकार्डियोग्राफी की बात करते हैं तो इसके अंदर आ जाएगा all those patient with age more than sixty years, cardiovascular, renal and respiratory involvements, diabetes mellitus के होने के चांसेस होंगे। Clotting screen, bleeding dysphagia, bleeding Diathesis sorry bleeding diathesis के अंदर क्या होगा? इंक्रीज ब्लीडिंग और ब्रूजिंग इसके अंदर ब्लीडिंग और ब्रूजिंग इंक्रीज हो जाएगी। लीवर डिजीज़ हो जाएगी आगे हो जाएगा एक्लेम्जिया। एक्लेम्जिया किसे कहते हैं? अगर वज़ हमल के दौरान बेहोशी हो जाए औरत को उसे कहेंगे एक्लेम्जिया ठीक है? एक्लेम्जिया किसे कंडीशन कहते हैं? अगर वज़ हमल के दौरान औरत को बेहोशी हो जाए उसके eclampsia. Patient on anti coagulation therapy. Chest X-rays इसके अंदर आ जाएगा कार्डियक हिस्ट्री लेंगे हम रिस्पिरेटरी सिम्टम को देखें कौन कौन से हमें रिस्पिरेटरी सिम्टम देखने को मिलेंगे एंड सीओपीडी देखने को मिलेगा एंड पल्मोनरी कैंसर मेटास्टेसिस और अफ्यूजन देखने को मिलेगा। प्रेगनेंसी टेस्ट के अंदर बात करते हैं तो इसके अंदर आ जाएगा all women of child bearing age blood glucose and haemoglobin A one C. Diabetes and endocrine problem देखने को मिलेगी। लीवर फंक्शन टेस्ट के अंदर आ जाएगा जॉन्डिस जॉन्डिस के अंदर क्या होगा? When your skin और whites of your eyes turn yellow इसके अंदर क्या होगा? हमारी स्किन वो होगी, वो वाइट हो जाएगी एंड जो आईज होंगी वो येलो येलो कलर किस्म की हो जाएँगी टर्न येलो ठीक है? हेपेटाइटिस के अंदर आ जाएगा लिवर की इन्फ्लेमेशन होगी, उसे हेपेटाइटिस कहेंगे और सिरोसिस के अंदर लीवर डैमेज हो जाएगा, ठीक है? मायोकार्डियल इन्फेक्शन के अंदर क्या होगा? In patient with the previous myocardial infection decrease with the time of infections as shown in table below table के अंदर दिखाया हुआ है। एक टेबल है टेबल एप्लीप्स आफ्टर मायोकार्डियल इन्फेक्शन एक incidence post operative myocardial infection तो टेबल एलेप्स की बात करते हैं, इसके अंदर आ जाएगा more than six month four to six month and more months अब इसके अंदर क्या होगा? फाइव परसेंट होगा और दूसरे के अंदर होगा टेन टू ट्वेंटी परसेंट और तीसरे का होगा twenty to thirty percent. A lack of blood flow can damage or destroy part of heart muscles, a heart, heart attack called myocardial infarctions. Angina, angina is a type of chest pain cause the decreased blood flow of the heart. इसके अंदर ब्लड फ्लो कम हो जाएगा हार्ट का, ठीक है, उसे कहेंगे एंजाइना। सिम्टम क्या देखने को मिलेगी? कोरोनरी आर्टरी डिजीज हो जाए, कोरोनरी के अंदर कोई प्लेग थ्रम्बस कोई ऐसी कोई चीज़ होगी जिसकी वजह से ब्लड फ्लो सही नहीं जा रहा, ऑक्सीजन कम जा रही है, उसे कहेंगे कोरोनरी आर्टरी डिजीज़। डिजीनेस आएंगे, चक्कर वगैरह आएंगे, फटीग, थकावट हो गई है, नोजिया हो गई है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, स्वेटिंग वगैरह हो गया। तो कंजस्टिव हार्ट फेलियर की बात करते हैं तो इसके अंदर heart failure sometimes known as congestive heart failure. बाज़ का ऐसा होगा जो हार्ट फेलियर है वो काम करना छोड़ देगा, उससे कंजस्टिव हार्ट फेलियर। तो occur when the heart muscle does not pump blood as well, हाँ हार्ट के मसल पंप ही नहीं करेंगे तो उसके कंजस्टिव हार्ट फेलियर। काज की बात करते हैं, the most common cause of congestive heart failure is coronary artery disease. हाँ इसका जो मोस्ट कॉमन काज है वो कोरोनरी आर्टरी डिजीज है, जिसके अंदर हार्ट ओ प्लेग थ्रोम्बस वगैरह होगी, जिसकी वजह से ऑक्सीजन और वो ब्लड वगैरह सही प्रॉपर से सप्लाई नहीं कर रहा।
Hypertension, high blood pressure also called hypertension in blood in higher than normal. Symptoms की बात करते हैं, इसके अंदर ब्लर्ड विजन एंड ब्लर्ड विजन्स हमें धुंधला नजर आएगा और नोज ब्लीडिंग होगी जिसे एपिस्टैक्सिस कहेंगे, और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होगा एंड चेस्ट पेन होगी एंड डिजीनेस आएंगे, चक्कर वगैरह आएंगे। वाल्वुलर हार्ट डिजीज़ की बात करते हैं तो इसके अंदर valvular heart disease is when any valve in the heart has damage और डिजीज़। इसके इसके अंदर होगा कि जो हार्ट के वाल्व होंगे वो डैमेज हो जाएंगे तो डिजीज़ हो जाएगी। सिम्टम्स के अंदर आएगा shortness of breath, chest pain, fatigue, fever, rapid weight gain. तो आज।